चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें लेटेस्ट वीडियोस के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का katoch tubes Hindi चैनल में। मेरा नाम है विशा और आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ बात करूंगी IHM Lucknow college के बारे में। बट इन केस अगर आपने IHM Ahmedabad, IHM Pusa, IHM Mumbai और भी बहुत सारे IHM के कॉलेजेस की इंफॉर्मेशन को मिस किया है तो आप ऊपर दिए हुए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं हमारी इस वीडियो को। तो इस वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगी कि IHM Lucknow एक कैसा कॉलेज है, वो किस तरह के कोर्सेज ऑफर करता है, उन कोर्सेज में एडमिशन लेने का क्या क्राइटेरिया है, उनका फ़ीस स्ट्रक्चर क्या है, प्लेसमेंट क्या है और क्या IHM Lucknow में कोई स्कॉलरशिप की फैसिलिटी अवेलेबल है कि नहीं है, और भी बहुत सारी बातें जो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं IHM Lucknow college के बारे में। IHM Lucknow जो है वो NCHMCT से एफिलिएटेड है और ये इंडिया के टॉप hotel management कॉलेजेस में से एक है। लास्ट ईयर ही यानी कि 2021 में ही IHM Lucknow को इंडिया टुडे ने जब रैंकिंग्स की hotel management कॉलेजेस की तो इसे 6th number पे रैंक किया था। तो इससे ये बात क्लियर हो ही जाती है कि IHM Lucknow जो है एक बहुत ही अच्छा कॉलेज है। तो अब हम बात करेंगे कि IHM Lucknow जो है वो किस तरह के कोर्सेज ऑफर करता है। तो IHM Lucknow जो है वो स्टूडेंट्स को BSc, MSc, diploma यानी कि degree courses, post graduate courses और डिप्लोमा कोर्सेज ऑफर करता है। तो अब हम बात करेंगे कि अगर आप इनमें से किसी भी कोर्स में एडमिशन लेने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आपको क्या करना चाहिए, आपका नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए। मान लीजिए कि अगर आप IHM Lucknow में किसी भी कोर्स में एडमिशन लेने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आपको उस कोर्स के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करना होगा, तभी आप उस कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। तो जो नेक्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करेंगे वो यही होगा कि अगर आपको डिप्लोमा कोर्स में एडमिशन लेना है तो क्या एलिजिबिलिटी होगी और अगर आपको डिग्री या पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स में एडमिशन लेना है तो क्या एलिजिबिलिटी होगी। तो अब मैं आप सबके साथ एक स्क्रीन शेयर करूंगी जिसमें आप सब भी मेरे साथ साथ ये इन्फॉर्मेशन पढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी कि यूजी डिप्लोमा कोर्सेज़ के बारे में। यूजी डिप्लोमा कोर्सेज जो होते हैं वो जो है रेगुलर डिग्री कोर्सेज से थोड़े डिफरेंट होते हैं, क्योंकि इनकी ड्यूरेशन जो होगी वो अराउंड 12 मंथ से लेके 1 ईयर के बीच की होगी। उन कोर्सेज को हम यूजी डिप्लोमा कोर्सेज कहेंगे। और जो है IHM Lucknow हमें 3 तरह के यूजी डिप्लोमा कोर्सेज ऑफर करता है। इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैंने इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे काफ़ी चेक किया पर लेकिन वहाँ पे ये अवेलेबल नहीं था, इसलिए मैं स्टूडेंट्स को रिकमेंड करूँगी अगर आप किसी भी यूजी डिप्लोमा कोर्स करने में इंटरेस्टेड हैं जो कि IHM Lucknow offer करता है तो या तो आप वहाँ पे कॉलेज में डायरेक्टली विज़िट कर सकते हैं या फिर आप वहाँ पे कॉल करके इंक्वायरी भी कर सकते हैं कि उनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा।
उसके अलावा जो फीस होगी यूजी डिप्लोमा कोर्सेज़ की वो होगी अराउंड 31,000 से लेके बिटवीन 39,000, यानी कि अराउंड 40,000 के अंडर अंडर आपका ये कोर्स जो है कंप्लीट हो जाएगा। ये जो है मैंने आपको टोटल फीस बताई है। उसके बाद जो next course IHM Lucknow students को ऑफर करता है वो है BSc in hotel management. और इसमें एडमिशन लेने के लिए जो मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो है कि आपको NCHMCT exam जो है वो क्लियर करना होगा। इन केस अगर आपने NCHMCT exam की इंफॉर्मेशन को मिस किया है तो आप ऊपर दिए हुए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। और इस कोर्स की जो टोटल फीस यानी कि BSc का जो ड्यूरेशन है वो टोटल 3 इयर्स होता है और उसकी जो टोटल फीस है वो अराउंड होगी 3,62,000, यानी कि पर ईयर आपको अराउंड 1 लाख रुपी फ़ी है वो पे करनी होगी। उसके बाद जो है IHM Lucknow offer करता है MSc course in hospitality management में। और अगेन इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो था वो ऑफिशियल वेबसाइट पे कहीं मेंशन नहीं था, तो इसलिए आपको गलत इन्फॉर्मेशन ना देते हुए मैं अभी इसे ऐसे ही ब्लैंक रख रही हूँ। अगर मुझे इसका इन्फॉर्मेशन इन फ्यूचर पता चलता है तो मैं नीचे कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो इन्फॉर्मेशन जो है ऐड कर दूँगी। उसके बाद इस MSc course की जो टोटल फ़ीस है वो ये है कि अराउंड जो है आपको 2.28 लाख यानी कि 2,28,000 रुपये 2 साल के लिए पे करने होंगे और यानी कि अराउंड 50,000 आपको पर सेमेस्टर जो है वो पे करना होगा। फ़ीस जो है वो हमेशा चेंजेबल रहती है, यानी कि डिपेंडिंग अपॉन नए रूल्स क्या हैं, नई रेगुलेशंस क्या हैं, उसके अकॉर्डिंग जो है ये फ़ीस स्ट्रक्चर जो यहाँ पे बताया गया है वो चेंज भी हो सकता है। तो लास्ट टाइप ऑफ कोर्स जो है कि कॉलेज ऑफर करता है वो है पीजी डिप्लोमा कोर्स। इसमें सिर्फ एक ही कोर्स ऑफर किया जाता है, अनलाइक यूजी डिप्लोमा जिसमें 3 कोर्सेज ऑफर किए जा रहे थे। अगेन इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी अवेलेबल नहीं है ऑफिशियल वेबसाइट पे, पर लेकिन जो इसका फ़ीस स्ट्रक्चर होगा वो अराउंड 41,000 होगा for a course duration of 34 weeks. तो नेक्स्ट पॉइंट जो हम डिस्कस करेंगे वो ये है कि क्या IHM Lucknow अपने स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप ऑफर करता है। तो जैसा कि आप सबने पहले स्लाइड में देखा कि यहाँ का फ़ीस स्ट्रक्चर जो है वो हाई है फॉर सम स्टूडेंट्स। जो स्टूडेंट्स जो फाइनेंशियली इतना स्टेबल नहीं हैं, जिनको फाइनेंशियल हेल्प चाहिए, तो उन स्टूडेंट्स के लिए एक अच्छी खबर है कि IHM Lucknow जो है वो अपने स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप ऑफर करता है। आप यूपी स्टेट का कोई भी स्कॉलरशिप एग्ज़ाम जो है उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं या स्कॉलरशिप स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
वही स्कीम जो है एप्लीकेबल होगा IHM Lucknow के लिए भी। उसके अलावा आप NSP scholarships के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो जो नेक्स्ट पॉइंट अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो ये है कि IHM Lucknow किस तरह की प्लेसमेंट्स जो है अपने स्टूडेंट्स की करवाता है। तो IHM Lucknow जो है टॉप होटल इंडस्ट्रीज़ और टॉप जो है अपने ट्रैवल टूरिज़्म रिलेटेड इंडस्ट्रीज़ उन सबको अपने कॉलेज में बुलाता है और depending upon the skills of the students, students की जो है वो हायरिंग होती है। समटाइम्स जो है स्टूडेंट्स को बाहर भी भेजा जाता है। बाहर से मेरा मतलब है कि ज़रूरी नहीं है कि हर एक होटल या कोई भी बड़ी चेन है, फूड चेन या कोई भी जो उनके कॉलेज में ही आके प्लेसमेंट्स जो है वो रन करे। उसके लिए कभी कभी स्टूडेंट्स को जो है किसी और सिटी या स्टेट में भी भेजा जाता है ताकि वो इंटरव्यू में जाएं, वहाँ पे अपीयर करें और अगर स्टूडेंट्स में वो बात है, उन्होंने अपने कोर्स के ड्यूरिंग वो नॉलेज एक्वायर किया है, वो स्किल्स एक्वायर किए हैं, तो 100% जो है स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट होता ही होता है। तो ये तो था IHM Lucknow college के बारे में। इन केस अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं या क्वेरीज हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। तब तक के लिए please remember to subscribe to my channel and do like and share my videos. Thank you.